क्रिकेट फ्लॉप डिजिटल ब्रेकिंग में इस वक्त की बड़ी खबर ये रहे आपके सामने भारतिये ओपनर का अचानक हुआ निधन भारति क्रिकेट फैंस के लिए बुड़ी खबर सामने आई है भारत के लिए 1974 में तीन टेस्ट मैच खेलने वाले पुर्व ओपनर बल्लेबाज सुधिर नाईक का संचीप्त बिमारी के बाद बुधवार यानि की 5 अप्राइल को मुंबई के एक अस्पताल में निधन हो गया मुंबई क्रिकेट संग यानि की MCA के सुत्रों ने उनके निधन की पुष्टी की है